तो गाईज आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं फ्री फायर के एक न्यू रिडिम कोड के बारे में तो गाईज आप लोगों को इस वाली मोड का रिडिम कोड मिलने वाला है तो इसी मोड का रिडिम कोड आपको कब मिलेगा कैसे मिलेगा और किस डेट को मिले तो गाइस सेल ये अब मैं आपको बताता हूं कि आपको इस वाले mode का redeem code कैसे मिलेगा तो गाइस free fire वालों ने अपने instagram पे post किया है और उस post पे उन्होंने बताया है कि 15 अगस्त को city open का grand final है और उस दिन free fire e-sport इंडिया के youtube channel पे live stream होने वाला है और उस live stream के लिए उन्होंने target तो अगर उस live stream पे दो लाग का live watching का जो टारगेट हो जाता है तो आपको इस remote का redeem code मिल जाएगा मतलब काइस free fire e-sport इंडिया की youtube channel पे जो 15 तारी को live stream होने वाला है अगर उस live stream को दो लाग लोग एक साथ देख लेते हैं तो यह जो live watching टारगेट है यह complete हो जाएगा उसके इस वाद हम लोगों को इस remote का और साथ ही साथ यहाँ पर 20 green balloon token का redeem code मिल जाएगा तो गाइस यहाँ पर जो green balloon token है इसका use 15 अगस्त का जो event आने वाला है हमारे free fire game में तो इस event में token का use होगा तो अगर आप लोग इस दो लाग के live watching का जो टारगेट हो complete करवा देते हो तो आप को यहाँ पर 20 green balloon token मिलेगा और साथ ही साथ इस वाली remote का redeem code मिलेगा तो गाइस 15 तारीक को साम को 6 बजी यह live stream स्टार्ट हो जाएगा और अगर दो लाख लोग उस live stream को एक साथ देखते हैं तो यह जो target हो complete हो जाएगा उसके बाद हम लोगों को 15 अगस्त को साम 7-8 बजे तक इन दोनों चीज़ का redeem code मिल जाएगा और गाइस जैसी redeem code मिलता है मैं सबसे पहले वीडियो बनाकर आपको बता दूँगा तो प्लीज आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखोगे तो जब भी मैं इस remote का redeem code क वीडियो बनाऊंगा तो आपके पास notification आ जाएगा और आप सबसे पहले जाके उस redeem code को redeem कर पाऊगे तो guys I hope अब आपको समझ आ गया होगा कि इस remote का redeem code आपको कब और कैसे मिलेगा तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करके मारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना